जिन बच्चों को लाइव क्लास ज्वाइन करना है डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उनसे बात करके कर सकते हैं। जिन बच्चों को यूट्यूब पे पढ़ना है, उठाइए पेन, रजिस्टर और पढ़ने लगिए अभी से आप। जिन बच्चों को आसपास अपने कहीं भी रिलेटिव के पास पढ़ना है या कहीं कोचिंग सेंटर में पढ़ना है तो वो वहां जाइए और पूछिए और एडमिशन कराइए और पढ़ने लगिए आप वहां पे। बस मेरा एक ही ओवरऑल कहना है आपसे, पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए, बहुत कम टाइम बचा है। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? बिल्कुल ठीक थंबनेल देखा आपने कि समय निकलता जा रहा है। मैं थोड़ा सा आपको रिमाइंड करा दूं कि हमारा एग्जाम जो था वो कब खत्म हुआ था। हमने अपना एग्जाम जून के मंथ में खत्म कर लिया था सर। जून के मंथ में हमारा एग्जाम खत्म हो गया था। इनफैक्ट जून एंड भी नहीं, जून पहले ही स्टार्ट हो गया था, बाईस तेईस इस तरीके से। इसके बाद स्टार्ट हुआ हमारा जुलाई, और du ने कहा कि भैया जुलाई के बाद अगस्त आएगा, सितंबर आएगा, अक्टूबर आएगा, नवंबर आएगा और फिर एग्जाम हो जाएगा आपका एटलीस्ट दिसंबर या नवंबर एंड बोल लो, दिसंबर स्टार्टिंग बोल लो। तो हम दिसंबर को तो कंसीडर ना ही करें तो बेटर रहेगा। यानी आपके पास पढ़ने के लिए एक महीने, दो महीने, तीन महीने, चार महीने और पांच महीने थे पढ़ने के लिए आपके पास पांच। अब मैं पांच महीने की बात नहीं करूंगा, ये वाला मंथ आपका निकल चुका है क्योंकि जुलाई एंड ही है। तो जो आपके पास अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, यानी सिर्फ चार महीने आपके पास बचे हैं। काफी सारे स्टूडेंट से बात किया तो वो वेट कर रहे हैं कि सर कॉलेज ओपन हो जाए तो हम पढ़ेंगे। काफी सारे स्टूडेंट कह रहे हैं कि हमें सब्जेक्ट ही नहीं पता कि कैसे पढ़ेंगे। तो मैंने बहुत सिंपल बताया कि भाई साहब जो आपका सेमेस्टर फाइव है इसके अंदर मैनेजमेंट अकाउंट हर किसी के पास है, इनकम टैक्स हर किसी के पास है, इकोनॉमिक्स हर किसी के पास है, ये कोर सब्जेक्ट है, चाहे प्रोग्राम हो चाहे ऑनर्स हो। और अगर मैं सेमेस्टर थ्री की बात करूं तो सेमेस्टर थ्री की अगर बात करूं तो यहां आपके आपका फाइनेंशियल मैनेजमेंट हर किसी के पास है, बिजनेस मैथ्स उन बच्चों के पास है, और बिजनेस आपका स्टैट्स ये प्रोग्राम के पास है और ये ऑनर्स के पास है। और इसके बाद एक और सब्जेक्ट है हमारा थर्ड सेमेस्टर के अंदर, principle of marketing, that it's core subject है, जिसको मैं पीओएम का नाम से बता देता हूं। तो ये कोर सब्जेक्ट ही है। सेमेस्टर वन के अंदर एफए फाइनेंशियल अकाउंट हर किसी के पास है, इसके बाद बिजनेस लॉ हर किसी के पास है, इसके बाद बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन मैनेजमेंट हर किसी के पास है। तो इन सब्जेक्ट में तो आपको सोचना ही नहीं है। और सेमेस्टर पांच में ऑडिट भी मिल रहा है आप लोगों को, तो सोचना ही नहीं है। और सर मैं रियलिटी बता रहा हूं, मैं रियलिटी बता रहा हूं आपको, मैनेजमेंट अकाउंट का चैप्टर एक है, चैप्टर नंबर में पीवीआर मैंने स्टार्ट किया है और पीवीआर लगभग लगभग दो महीने गए चैप्टर में, डेढ़ से दो महीने चले गए पीवीआर में, डेढ़ महीने प्लस ही जाएंगे पीवीआर में। और उसके बाद भी हर क्वेश्चन ऐसा लगता है कि यार ये नया है। जो बच्चे ज्वाइन करके पढ़ रहे हैं ना, वो यही कह रहे हैं सर ये चैप्टर ना मुझे ऐसा लग रहा है टफ है।
इसके बाद इसमें तो स्टैंडर्ड है और ये, और इनकम टैक्स में आप देख रहे हो, आप यूट्यूब पे देखते होगे अगर कभी इनकम टैक्स में, तो इनकम टैक्स हर कोई परेशान है, इतना टफ बना दिया गया है जिसका कोई लिमिट नहीं है। कभी कोई चेंजेस ला रहे हैं, कभी कुछ चेंजेस ला रहे हैं, कभी कुछ कर रहे हैं, तो समझ में नहीं आ रहा। तो लेकिन वो चेंजेस आपके एग्जाम में एप्लीकेबल नहीं है, लेकिन पहले ही आपका इनकम टैक्स, अगर मान लूं मैं बोलूं कि आपके सत्रह चैप्टर हैं इनकम टैक्स में, तो आपको चौंतीस चैप्टर के बराबर पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि सत्रह चैप्टर को दो तरीके से पढ़ना होगा आपको, एक न्यू टैक्स रेट के हिसाब से, एक पुराने टैक्स रेट के हिसाब से, तो आपके डबल ही चैप्टर हो गए वो। और इनकम टैक्स में आज से तो वैसे नया चैप्टर ही स्टार्ट हो रहा है, income from house property. Sir economics, हाँ थोड़ा हम बोल सकते हैं कि इकोनॉमिक्स रिलैक्सेशन है, वो आप जा सकते हो। फाइनेंशियल मैनेजमेंट सर अपने आप में एक बहुत बड़ा सब्जेक्ट है। बिजनेस मैथ्स, बहुत बच्चे ऐसे भी होंगे जो विदाउट मैथ्स वाले होंगे, उनको भी बिजनेस मैथ्स मिलेगा अगर ऑनर्स ले रखी है तो। बिजनेस स्टैट्स प्रोग्राम वाले बच्चों के पास, हाँ ये थोड़ा सा रिलैक्सिंग है। और एफए भी बहुत बड़ा सब्जेक्ट है, क्योंकि एफए में तो देखो आपके जो जूनियर, आपके जो फ्रेंड है, आपके जो दोस्त हैं, आपके जो भाई बहन है, वो सभी बच्चे जो हैं वो ये सोच रहे हैं कि अभी एडमिशन खत्म होगा, कॉलेज जाएंगे, कॉलेज के अंदर थोड़ा माहौल बनेगा। आप थर्ड सेमेस्टर में हो या फिर फिफ्थ में, ये तो समझ ही रहे होगे, ऐसे ही हुआ था आपके साथ कि कॉलेज जाएंगे, थोड़ा देखेंगे कि कॉलेज की लाइफ क्या होता है और पेपर आ जाएगा। फिर लगे यार अभी तो कॉलेज घूमे भी नहीं सही से और पेपर आ गया। आप लोग खैर थर्ड सेमेस्टर में आ चुके हो तो वो चीजें देख चुके हो, तो मैं आप सभी बच्चों को गाइड करना चाहूंगा, आपके पास सिर्फ और सिर्फ फोर मंथ है, और फोर मंथ में अब आप जितना भी टाइम वेस्ट करेंगे करते जाएंगे। और मैं एक चीज आपको गारंटीड बोल दूं, अक्टूबर नहीं है आपके पास। सर सर अक्टूबर नहीं है, क्यों नहीं है सर? बहुत फेस्टिवल है अक्टूबर के महीने में, आपके दिवाली, दशहरा, भैया दूज, ये वो फलना ढिकना, इतने सारे फेस्टिवल आ जाएंगे आपके ना, आप परेशान हो जाओगे। फेस्टिवल लें या क्लास लें, फेस्टिवल तो फर्स्ट सेशन जो होता है ना मई वाला, वो तो चलो ठीक है, फेस्टिवल नहीं होता, उसमें सिर्फ पढ़ाई पे फोकस होता है। ये वाला सेशन होता है जिसके अंदर शादी भी होता है, फेस्टिवल भी होता है और आपको एंजॉय करना भी होता है। तो प्लानिंग तो अभी से लेके चलना पड़ेगा आपको। तो मैं आप सभी स्टूडेंट को एक तरीके से चेतावनी समझ लो, वार्न समझ लो कि समय कम है, सिर्फ और सिर्फ चार महीने, चार महीने मतलब एक सौ बीस दिन। और मैंने आपसे कहा कि एक चैप्टर में डेढ़ महीने लग गए, पचास साठ दिन लग गए हैं। इनकम टैक्स के भी सैलरी सैलरी वगैरह चैप्टर में काफी टाइम लगेगा। इस बार लास्ट टाइम पे अगर कोई बच्चा बोलता है एक महीने पहले, या फिर बच्चा बोलता है पंद्रह दिन पहले कुछ पास होने के लिए बता दो, तो कहानी बिल्कुल डिफरेंट होगी। पांचवा सेमेस्टर आप ध्यान रखना, मैं पांचवे के लिए स्पेशली बोल रहा हूं कि एक पेपर में फेल मतलब पूरे पेपर में फेल ही मान समझ लो आप, पूरा साल खराब हो जाएगा। तो don't waste your time. Books नहीं आई मार्केट में, लेकिन मैं पीडीएफ दे दे के पढ़ा रहा हूं बच्चों को, नहीं भाई तुम्हें पढ़ना है, और बहुत सारे बच्चे ज्वाइन होके पढ़ रहे हैं।
बहुत सारे यूट्यूब पे भी पढ़ रहे हैं, बहुत सारे ऑफलाइन भी पढ़ रहे हैं, लेकिन उससे कहीं ज्यादा तादाद है ना पढ़ने के, लापरवाही करने वाले बच्चों का। सेमेस्टर थ्री वाले बच्चे आप सेकंड ईयर में आ गए हो तो थोड़ा सिंसियर होना पड़ेगा। टू वाले जो एफएम है, आसान सब्जेक्ट मत समझिएगा। तो मैं बस आपसे यही रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि भैया आप अपने टाइम को, अपने जो आपका टाइम है, इस टाइम को बिल्कुल भी खराब ना करें, टाइम को बिल्कुल भी खराब नहीं करें। आप कैसे कर सकते हैं इस टाइम का use? Only and only study. Sir कैसे स्टडी करें? इसके दो तरीके हैं। आप यूट्यूब पे पढ़ते हो, पढ़ते रहो यूट्यूब के ऊपर। आप अगर कहीं आसपास क्लास में पढ़ते हो, ऑफलाइन पढ़ते हो, पढ़िए बिल्कुल ऑफलाइन जाके, मैं इसमें कोई दो राय नहीं है। जो बच्चा लाइव क्लास में जाना चाहता है वो लाइव क्लास में आके पढ़ ले हमारे पास। और अगर कोई अपने ब्रदर से पढ़ रहा है, ब्रदर कोई या फिर अपने सिस्टर से पढ़ रहा है, लेकिन मुद्दा ये है टाइम वेस्ट मत करिए। आप कम से कम इतना तो सोचिए कि आपके पेरेंट्स आपके लिए कितनी मेहनत कर रहे हैं, कितनी मेहनत दिन रात करके, और एक उम्मीद है सेमेस्टर पांच वाले बच्चों से कि बस एक साल बाद मेरा बेटा या मेरी बेटी कॉलेज कर लेगी तो थोड़ा सहारा होगा। और सेमेस्टर तीन वाले बच्चों, आपसे भी कहीं ना कहीं यही उम्मीद है, और आप इस टाइम पे पढ़ नहीं रहे तो एक साल बाद आप बोलोगे सर हम क्या करें, जॉब करें, कैसे करें, bcom अच्छे से मैंने पढ़ाई की नहीं थी, तो ये सारी चीजें, और आपको जॉब मिलेगी नहीं। तो कहीं ना कहीं आप अपने पेरेंट्स को चीट कर रहे हो इस टाइम पे। तो सीरियसली आपको ये लास्ट सेमेस्टर जिसका है चाहे जिसका भी, आप पूरा आपको मेहनत करना पड़ेगा और अच्छे से करोगे तभी आगे कोर्सेज आप अच्छे कर पाओगे, अदरवाइज फिर आपको दिक्कत होने वाली है आगे कोर्सेज में। बस मुझे आप सभी को यही बताना था कि भैया टाइम कम बचा है, और काफी सारे बच्चे कह रहे हैं सर हम अगस्त में लेंगे, तो वाई अगस्त में ज्वाइन कर लेंगे, अगस्त में क्यों? कोई क्या अगस्त में स्पेशल चीजें आने वाली है? नो। अगस्त में आप अपना कितना टाइम लॉस कर दोगे पता नहीं, पंद्रह अगस्त, सोलह अगस्त, जो भी आप प्लान कर रहे हो। मुझे तो ये समझ में नहीं आया कि हम क्यों अगस्त में ज्वाइन करेंगे, क्योंकि time is more important than money. मेरा तो ये मानना है कि टाइम आपका ज्यादा इंपॉर्टेंट है। बहुत सारे बच्चों का क्वेरी भी आ रहा है, और जो बच्चे पास आउट हुए अगेन उन सभी बच्चों को बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशन। और आप नहीं पढ़ रहे हो तो आपके लिए बहुत टेंशन वाली बात है कि पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए, बहुत कम टाइम बचा है। बस मुझे यही बोलना था। काफी बच्चों का डिमांड था कि सर आप यूट्यूब पे वीडियो डालिए। बिल्कुल मैं यूट्यूब पे जो सीक्वेंस था उसी सीक्वेंस से मैं वीडियो डालने लग रहा हूं। जो बच्चे अभी यूट्यूब पे पढ़ेंगे तो एंड तक वो यूट्यूब पे जुड़े रहें। जो बच्चों को लगता है कि भैया पेड वाले क्लास में लेंगे तो देखो मैंने पेड का फीस क्या रखा है, अभी सिर्फ मैंने सोचा है कि जो बच्चे अवेयर हो जाएंगे उनको मैं 449, वैसे तो 500 का कोर्स है लेकिन जो डिस्क्रिप्शन में गिवन है 449, इस बार पहले से बेटर सारी चीजें आपके लिए कर दी गई है। जैसे कि देखो इनकम टैक्स का है, इनकम टैक्स का मैंने 10 ईयर बना दिया है आपके सामने, इनकम टैक्स का 10 ईयर सेमेस्टर 5 में बन चुका है, सारे नोट्स बन चुके हैं, सब कुछ बन चुका है। इतनी मेहनत करनी पड़ रही है, मुझे चिंता हो रही है लेकिन पता नहीं आपको क्यों नहीं। 449 का है, कोई भी कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं, वही आपका सेम लाइव क्लास सर पहले से बेटर हो गया है, डाउट सेशन पहले से बेटर हो गया है, और लाइव सेशन हो गया, डाउट हो गया, लाइव में क्लासेस पूछना, मतलब मच मोर बहुत सारी चीजें। इस बार हमने कोशिश करी है कि आपको शॉर्ट रिवीजन भी लास्ट में देंगे, रिवीजन वाले पॉइंट्स को एक काइंड ऑफ कैप्सूल टाइप का वो हमने सोचा है कि आपको दिया जाए, ठीक है। तो होपफुली आप मेरी बातों को समझेंगे। जिन बच्चों को लाइव क्लास ज्वाइन करना है डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उनसे बात करके कर सकते हैं। जिन बच्चों को यूट्यूब पे पढ़ना है उठाइए पेन, रजिस्टर और पढ़ने लगिए अभी से आप। जिन बच्चों को आसपास अपने कहीं भी रिलेटिव के पास पढ़ना है या कहीं कोचिंग सेंटर में पढ़ना है तो वो वहां जाके जाइए और पूछिए और एडमिशन कराइए और पढ़ने लगिए आप वहां पे। बस मेरा एक ही ओवरऑल कहना है आपसे, पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए, बहुत कम टाइम बचा है, फेस्टिवल भी है और साथ के साथ बहुत सारे शादी भी आ जाती है, पार्टी भी आ जाती है, आपके फंक्शन भी आ जाते हैं, टाइम बिल्कुल निकल जाएगा बिल्कुल इस तरीके से। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, होपफुली आप ये सारी बातों को समझेंगे। Thank you so much. और चैनल अगर आपके लिए ये वीडियो लगता है कि सर हाँ सर वीडियो देख के हमें वैल्यू भी मिल रही है, बेनिफिट हो रहा है, तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब करिए। आपके सब्सक्राइब से कहीं ना कहीं मोटिवेशन जरूर मिलता है हमें भी। Thank you so much.